बिनॉय कुमार सिंह ये कह रहे हैं कि BJP को शून्य सीट आ रही है, पीएम कह रहे हैं हम 300 के पार जा रहे हैं इसी बंगाल की वजह से।
देखिए, विनय कुमार जी के मुंह से एक वाक्य तो निकल ही गया कि ठीक है, लड़ाई TMC और BJP के बीच में है। BJP के कितने सांसद हैं इस Lok Sabha में पश्चिम बंगाल से? दो। विधानसभा में क्या उपस्थिति है? नगण्य। यानी जहां विधानसभा में नगण्य उपस्थिति, बयालीस पे केवल दो सांसद, वहां TMC अपना मुकाबला न कम्युनिस्टों से मान रही, न कांग्रेस से मान रही है, मुकाबला हमसे मान रही है। हम विनम्रता से पूछना चाहते हैं, पंचायत चुनावों में नंबर दो की पार्टी कौन थी? हम। जबकि एक तिहाई लोगों को मतदान नहीं करने दिया गया। व्हाट्सएप पर नामांकन स्वीकार किया जाएगा, ये चुनाव आयोग को कहना पड़ा। चूंकि जो ये कह रहे हैं डंडे और गुंडे के दम पर लोगों को नामांकन करने से रोका जा रहा था, उसके बावजूद पंचायत चुनाव में क्या बाहरी लोग वोट करने आए थे क्या? भाजपा नंबर दो की पार्टी, उपचुनावों में भाजपा नंबर दो की पार्टी। अब हकीकत यह है कि जो जन सैलाब आपको अमित शाह जी के रोड शो में दिखा, जो जन समर्थन मोदी जी के पक्ष में दिख रहा है, मैं पूरी तरह आश्वस्त हूं कि हमारे संस्थापक अध्यक्ष स्वर्गीय श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी की जन्मभूमि, राष्ट्रवाद की पुण्यभूमि बंग से वह तरंग उठ चुकी है राष्ट्रवाद की, जो ममता जी के साम्राज्य को ध्वस्त कर देगी, उन्हें भूलना नहीं चाहिए।
सुधांशु जी वो कह रहे हैं लोग बाहर से लाए जा रहे हैं, वो भीड़, वो लोग सब बाहर से आए हैं।
मैं उसी पे जवाब, मैं वो भी जवाब दे रहा हूं, मैं वो भी जवाब दे रहा हूं। यदि इनको इस बात पे आपत्ति है कि भाजपा की तरफ से कुछ गड़बड़ हो रहा है, तो ये बताइए, अनेक राज्यों में विपक्ष की सरकार है, हमने चुनाव लड़ा, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, यहां तक कि केरल जहां कम्युनिस्टों की सरकार है, ऐसी हिंसा क्यों नहीं हुई?
कुछ नहीं, पूरा गड़बड़ हो रहा है।
सिर्फ तृणमूल में ही क्यों हो रही है बंगाल में? इसका जवाब देना चाहिए। यदि हम ऐसा करते तो सब जगह यही होना चाहिए था।
इसका कारण तो मैंने प-, इसका तो जवाब, इसका तो जवाब मैंने पहले ही दिया, क्योंकि ममता बनर्जी भारतीय जनता पार्टी की सबसे जोरदार और शक्तिशाली विरोधी की, विरोधिता की है और अगले दिन में जो सरकार दिल्ली में कायम होगी उस सरकार की केंद्र बिंदु ममता बनर्जी होंगी, जिसके चलते आपकी पार्टी पश्चिम बंगाल को अशांत करना चाहती है, पश्चिम बंगाल में दंगे
इसका मतलब समस्या यहां पर है और दीदी को याद रखना चाहिए, ऐसे ही कम्युनिस्टों ने इनको रोकने की कोशिश की थी पर नहीं रोक पाए। वैसे ही याद रखिए, कांग्रेस ने आपातकाल में रोकने की कोशिश की, नहीं रोक पाए। इसलिए याद रखिए, जनता के आक्रोश के ज्वार को रोकने में आप इस सत्ता के अहंकारी दुरुपयोग के द्वारा सफल नहीं होने वाले।
ठीक है, ठीक है।
फैलाने की।